Dear students, now in this lecture we will discuss about the metalloporphyrins. Metalloporphyrins क्या है उसके बारे में हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है मेटलोपोरफायरिन्स हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम्स के। अब हम इसको अगर, अ, हम इसको, अ, शुरू से पढ़ना चाहेंगे कि मेटलोपोरफायरिन्स होती क्या हैं, उसके लिए हमें बेसिक्स जानने जरूरी हैं। So metal ions generally if they are surrounded by macrocyclic ligands, okay, तो those macrocyclic ligands are known as porphins. जो मैक्रोसाइक्लिक लिगेंड है पॉर्फिन, वो मेटल आयन को चारों ओर से सराउंड कर सकता है। तो अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? पॉर्फिन की, जो कि एक मैक्रोसाइक्लिक लिगेंड है। ये जो पॉर्फिन लिगेंड है, ये पॉर्फिन लिगेंड, इसमें क्या होता है, चार पायरोल रिंग होती है। ये जो पॉर्फिन है ये भी एक रिंग है। आपने लिगेंड्स के बारे में पढ़ा होगा, लिगेंड्स कई तरीके के होते हैं और इसमें जो लिगेंड्स, जो मैक्रोसाइक्लिक लिगेंड्स होते हैं, बहुत बड़े लिगेंड्स होते हैं और वो स्टेबल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करते हैं। तो उन्हीं में से एक पॉर्फिन लिगेंड है जो कि एक मैक्रोसाइक्लिक लिगेंड है और ये एक रिंग फॉर्म में होता है। और इसमें क्या होंगे, there are four pyrrole rings joint together through C H two group. ये चार पायरोल रिंग्स इसमें मिथाइलिन ग्रुप की हेल्प से जुड़ी हुई होती हैं। इसमें क्या होते हैं, कंजुगेटेड डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। पॉर्फिन लिगेंड में कंजुगेटेड डबल बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। और अगर हम पॉर्फिन को देखेंगे तो ये एक टेट्राडेंटेड लिगेंड है। क्यों है? क्योंकि इसमें चार पायरोल रिंग्स होती हैं, पायरोल में चार नाइट्रोजन होंगे, उन चार नाइट्रोजन डोनर एटम्स की वजह से it is a tetradentate ligand. इसमें जो चार नाइट्रोजन होती हैं उसमें से two nitrogens are tertiary and two nitrogens are secondary. तो दो नाइट्रोजन तो जो है टर्शियरी होती हैं, वो सीधे सीधे कोऑर्डिनेट करती हैं मेटल के साथ, और दो नाइट्रोजन सेकेंडरी होती हैं और वो जब दो प्रोटॉन का रिमूवल होगा उसके बाद वो मेटल के साथ कोऑर्डिनेट करेंगी। So the secondary nitrogen lose protons and coordinate with the metal ions. So इसकी वजह से क्या होगा कि जो पॉर्फिन रिंग है वो क्या हो जाएगी, डाई एनायनिक होगी नेचर में, क्योंकि उसमें से क्या हो गए, दो प्रोटॉन रिमूव हो गए। So porphyrin ring is tetradentate and dianion ligand. Because it is dianion ligand, so dipositive cation can form neutral complex. इसलिए जो डाई पॉजिटिव कैटायंस हैं वो इसके साथ क्या करेंगे, डाई एनायन के साथ न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर सकते हैं।
अब देखिए यहाँ पर ये जो लिगेंड बना हुआ है यह है पॉर्फिन लिगेंड। ये देखिए वन टू थ्री फोर, इनमें नंबरिंग भी की हुई है। ये चार क्या है, पायरोल रिंग्स हैं। इन चार पायरोल रिंग्स ये ये सी एच टू ग्रुप है, ये सी एच टू ग्रुप से एक दूसरे से क्या है, जुड़ी हुई है। अब इसको अगर आप देखेंगे तो ये देखिए ये जो नाइट्रोजन है इसके साथ H जुड़ा हुआ है, इस नाइट्रोजन के साथ H जुड़ा है। So these two nitrogens they are secondary nitrogen. Proton जब निकलेगा उसके बाद ये कोऑर्डिनेट करेंगी, और ये नाइट्रोजन और ये nitrogen, these two nitrogens they are tertiary nitrogens. तो हमने कहा कि जो पॉर्फिन लिगेंड है उस पॉर्फिन लिगेंड में सारे ग्रुप्स जो, जो सब्स्टिट्यूएंट है वो H है, चार pyrrole rings they are coordinated through C H two groups, and ये नाइट्रोजन जो चार हैं इसकी वजह से ये क्या है, टेट्राडेंटेट लिगेंड। ये चार नाइट्रोजन एटम्स मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगी और ये दो प्रोटॉन रिमूव होने की वजह से ये जो रिंग है इसके ऊपर टू नेगेटिव चार्ज होगा, इसलिए ये टू पॉजिटिव मेटल कैटायन के साथ आसानी से कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर सकती है। So this is porphyrin ligand. इस पॉर्फिन लिगेंड में जब सब्स्टिट्यूएंट ऐड कर देंगे तो जो प्रोटॉन्स हैं अगर उनको किससे रिप्लेस कर दें, कुछ सब्स्टिट्यूएंट से, तो इसको हम कहते हैं पॉरफायरिन लिगेंड। अब देखिए यहाँ पर आप देखिए सारे R one R two R three आ गए, तो ये सारे क्या होगा, लिगेंड। ये रिंग में देखिए आर वन are to, दूसरी रिंग में आर थ्री आर फोर, तीसरी रिंग में आर फाइव आर सिक्स एंड चौथी रिंग में R seven R eight, then R nine R ten R eleven R twelve. The methylene group को उसके बाद हम गिनेंगे। तो आप देख सकते हैं सारे जो ग्रुप्स एच हैं उनको अगर रिप्लेस कर दिया जाए सब्स्टिट्यूएंट से तो इस, अब इस रिंग को हम पॉरफायरिन रिंग कहेंगे। पहले थी पॉर्फिन रिंग जब सारे के सारे सब्स्टिट्यूएंट एच थे, जब एच रिप्लेस होंगे तो वो क्या कहलाएगी, पॉरफायरिन रिंग। और जब पॉरफायरिन रिंग बनेगी तो यहाँ पर आप देखेंगे क्या बनेगी, एक, एक यहाँ पर कैविटी सी कह सकते हैं आप। तो ये जो स्पेस होगा इसका जो डायमीटर होता है 0.2 नैनोमीटर होता है, जिसका भी साइज यहाँ इसके बराबर होगा वो यहाँ पर फिट हो सकता है। ओके, तो जब इस पॉरफायरिन लिगेंड के साथ मेटल आयन अटैच होगा तो ये क्या बना देगा, metalloporphyrin. Metal plus porphyrin, metal plus porphyrin is the metalloporphyrin. अब आपने देखा कि ये जो मेटल आयन है ये क्या होगा, ये मेटल आयन इस पॉरफायरिन रिंग ये क्या प्लेनर है, जैसे स्क्वायर प्लेनर होता है ऐसे प्लेनर है। तो इस प्लेन पर अगर मेटल आयन होगा तो उसको तब वो क्या कहलाएगा, प्लेनर स्ट्रक्चर होगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि इस होल में वो मेटल आयन फिट नहीं होगा तो ये मेटल आयन ऊपर होगा। ओके, तो मेटल आयन ऊपर होगा तो उस स्ट्रक्चर को हम क्या कहेंगे, स्क्वायर पिरामिडल टाइप स्ट्रक्चर। तो ये क्या हो गया, दो तरीके से ये हो सकता है कि या तो मेटल इस प्लेन में हो तो स्क्वायर तो प्लेनर हो गया स्ट्रक्चर, और या तो ये जो मेटल है थोड़ा सा प्लेन से ऊपर होगा, अगर वो फिट नहीं हुआ तो वो उसकी ज्योमेट्री कैसी हो जाएगी, स्क्वायर पिरामिडल।
जो पोरफायरिन रिंग है, या हमने ये पॉर्फिन रिंग दिखाई हुई है, इस पॉर्फिन रिंग को आप देखिए हम इस तरीके से फिशर रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं। ये पहली रिंग है, दूसरी रिंग, तीसरी रिंग और चौथी रिंग, पायरोल रिंग्स। ओके, तो हमने इस सिंपल रिप्रेजेंटेशन दिखाया है, फिशर रिप्रेजेंटेशन। इससे आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा कि हीमोग्लोबिन में कौन-कौन से ग्रुप्स अटैच्ड होते हैं। तो ये जो ग्रुप्स हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, ये जो ग्रुप्स हैं ये डिफरेंट हो सकते हैं। और ये जनरली क्या होते हैं, ये हो सकते हैं एसीटेट, ए से रिप्रेजेंट करेंगे, प्रोपियोनेट हो सकता है, पी से रिप्रेजेंट करेंगे, मिथाइल हो सकता है, एम से रिप्रेजेंट करेंगे, और विनाइल हो सकता है, उसको हम वी से रिप्रेजेंट करेंगे। If these substituents they are symmetrical, अगर उनका अरेंजमेंट जो है वो सिमेट्रिकल होगा इन ग्रुप्स का, कौन एसीटेट, प्रोपियोनेट, मिथाइल और विनाइल, ये अगर ये ग्रुप अटैच्ड हैं तो अगर इन ग्रुप्स का अरेंजमेंट सिमेट्रिकल होगा तो इस तरीके की हम पोरफायरिन को कहेंगे वन, क्योंकि पोरफायरिन कब हो जाएगी, जब पोरफिन में सब्सटीट्यूएंट आ जाएंगे। और if the order of substituents reversed in ring four, अगर रिंग फोर में सब्सटीट्यूएंट का ऑर्डर रिवर्स हो जाएगा तो फिर उसको कहेंगे पोरफायरिन थर्ड। और पोरफायरिन थर्ड जो है वो मोस्ट कॉमन रिंग्स हैं जो ह्यूमन बीइंग्स में भी प्रेजेंट होती हैं, स्पेशली इन हीम। ये देखिए जो फर्स्ट आपको पोरफायरिन रिंग दिखाई गई है, यहाँ पे देखिए जो सब्सटीट्यूएंट है फर्स्ट रिंग में इनका क्रम क्या है एपी, सेकंड में क्या है एपी, थर्ड में क्या है एपी, लेकिन फोर्थ वाले में आप देख सकते हैं इनका जो क्रम है वो क्या हो गया, ये भी क्या है एपी। तो इस तरीके की जो रिंग्स होंगी उनको पोरफायरिन वन कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सब्सटीट्यूएंट हैं उनका जो क्रम है वो एक सा है, चाहे फर्स्ट रिंग हो, चाहे सेकंड रिंग हो, थर्ड हो या फोर्थ हो, AP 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 AP. तो ये पोरफायरिन वन है, ये मोस्ट कॉमन नहीं है। लेकिन ये जो पोरफायरिन थर्ड है ये मोस्ट कॉमन है, जैसे AP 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 PA. अब देखिए फोर्थ वाली रिंग में आप देख सकते हैं जो सब्सटीट्यूएंट का ऑर्डर है वो रिवर्स हो गया, तो इसका मतलब है पोरफायरिन थर्ड है। अब अगर हम यहाँ पर हीम को देखें तो हीम भी एक तरीके की पोरफायरिन थर्ड प्रोटीन है, जहां पर आप देखेंगे कि देखिए फर्स्ट जो रिंग है उसमें मिथाइल विनाइल, दूसरी में भी क्या है मिथाइल विनाइल, तीसरे में क्या है मिथाइल प्रोपिनाइल। देखिए ये जो प्रोपियोनेट है मिथाइल पहले आ रहा है, देखिए मिथाइल पहले आ रहा है फिर प्रोपियोनेट या विनाइल आ रहा है, methyl vinyl methyl vinyl methyl propionate. लेकिन चौथी रिंग में अगर आप देखेंगे तो मिथाइल बाद में चला जाएगा, तो प्रोपियोनेट मिथाइल। तो इस तरीके की जो रिंग है जहां पर मिथाइल विनाइल प्रोपियोनेट ये सब्सटीट्यूएंट होते हैं वो हीम है और पोरफायरिन थर्ड है, जहां पर आप देखेंगे कि फोर्थ वाले में रिंग में जो ऑर्डर है वो क्या हो गया, चेंज हो गया। तो ये इससे हम क्या कर सकते हैं, हीम का स्ट्रक्चर आसानी से याद कर सकते हैं। अब हमें बेसिक अगर पोरफायरिन आ रहा है तो हम आसानी से इसका स्ट्रक्चर फिर बना सकते हैं। अगर हमें याद हो गया कि M V M V M P P M, तो इसका मतलब हम हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर आसानी से बना सकते हैं।
ये स्ट्रक्चर है आयरन पोरफायरिन का, और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये फर्स्ट रिंग है, सेकंड रिंग है, थर्ड रिंग है, फोर्थ रिंग है। तो यहाँ पर आप देखिए जो फर्स्ट रिंग में जो सब्सटीट्यूएंट है वो है M, methyl vinyl, methyl vinyl M V. आपने इससे पहले स्टडी किया था, फर्स्ट रिंग में क्या है M V, then M V, then M P. देखिए प्रोपियोनेट पड़ा था, और यहाँ पर आप देखेंगे फोर्थ रिंग में क्या होगा, ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा एम। तो एम का आप देख रहे हैं कि ये जो क्रम है वो चेंज हो गया। तो आसानी से आप याद कर सकते हैं अबाउट the iron porphyrin, आप आसानी से याद कर सकते हैं। जहां पर आप देख रहे हैं कि ये methyl vinyl, methyl vinyl, methyl propionate and propionate methyl. तो ये क्या है, पोरफायरिन थ्री टाइप की पोरफायरिन है जो कि आयरन पोरफायरिन जो कि हीमोग्लोबिन पे मिलेगी, हीम में मिलेगी। तो ये क्या है, आयरन पोरफायरिन। अब मैं आपको ड्रॉ करना सिखाऊंगी कि कैसे आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए आपने क्या करना है, पहले चार पायरोल रिंग बनानी है। ओके, कुछ डिस्टेंस पर चार पायरोल रिंग आप बनाएंगे और इन चारों पायरोल रिंग को हम किससे जोड़ेंगे, हम जोड़ेंगे किससे, ये किससे जुड़ी हुई है, सी एच टू ग्रुप से। तो हम इसको किससे जोड़ेंगे, ये देखिए सी एच टू ग्रुप से हमने इसको जोड़ दिया। ये आसान है देखिए बनाना। ये इन चारों रिंग्स को हमने जोड़ दिया। अब हमने इसमें क्या बनाने हैं, डबल बॉन्ड्स, जो कि क्या होंगे, कंजुगेटेड। अब इन चारों पायरोल रिंग में दो नाइट्रोजन कैसी होंगी, ये देखिए टर्शरी, टर्शरी, दो सेकेंडरी होंगी और दो क्या होंगी, टर्शरी। अब हमने क्या क्रिएट करने हैं, डबल बॉन्ड कंजुगेटेड। देखिए ये, ये हमने इसको क्या माना है, रिंग फर्स्ट, इसको माना है रिंग सेकंड, इसको माना है रिंग थर्ड और ये है रिंग फोर्थ। तो अब देखिए डबल बॉन्ड हम यहाँ से शुरू कर रहे हैं, वन, फिर इसके अल्टरनेट में डबल बॉन्ड ये है। अब ये जो नाइट्रोजन है यहाँ पर डबल बॉन्ड आ सक, इस नाइट्रोजन पर डबल बॉन्ड आएगा, देन नेक्स्ट डबल बॉन्ड, फिर next double bond, then next double bond. देखिए यहाँ पर और यहाँ पर इस नाइट्रोजन पर डबल बॉन्ड नहीं आ सकता है क्योंकि इस पर पहले से हाइड्रोजन है। Okay, then next double bond, then next double bond. अब यहाँ पर नाइट्रोजन पर डबल बॉन्ड आना है क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन के पास एक ही, दो ही बॉन्ड थे, तो तीसरा डबल बॉन्ड आ गया, तो तीन बॉन्ड हो गए। Okay, then one double bond. तो इस तरीके से क्या होगी, conjugated double bond system create हो गया। अब यहाँ पर क्या होगा, ये यहाँ पर बीच में कौन बाइंड होगा, आयरन। ये हाइड्रोजन रिप्लेस हो जाएंगे और ये क्या बाइंड हो गया, देखिए आयरन। ओके, अब हमें क्या लगाना इनमें, सब्सटीट्यूएंट। अब सब्सटीट्यूएंट तो हमने याद किए है, हमें कोई कठिन नहीं है। हमने देखा है फर्स्ट रिंग का जो पहला जो सब्सटीट्यूएंट है वो क्या है, सी एच थ्री मिथाइल। दूसरा क्या है, विनाइल।
सेकेंड रिंग का पहला क्या है, मिथाइल, फिर क्या है, sorry this C H, C H two, ये क्या है, विनाइल। फिर तीसरी रिंग को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, अगेन मिथाइल है, फिर क्या है, प्रोपियोनेट। ओके, तो देखिए बहुत आसान है याद करना। फिर यहाँ पर क्या है, प्रोपियोनेट। अब पहले क्या आ गया, प्रोपियोनेट, और उसके बाद आपको पता है कि फोर्थ रिंग में जाके एक्सचेंज चेंज हो जानी है पोजीशन सी एस टी की, तो क्या आ गया, सी एस टी। तो इस तरीके से हम क्या बना सकते हैं, हीम का जो, जो आयरन पोरफायरिन रिंग है उसको हम आसानी से बना सकते हैं। तो इस लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, इस लेक्चर में हमने पढ़ा कि कैसे मेटलोपोरफायरिन्स, अ, का स्ट्रक्चर हम बना सकते हैं। तो अगर हम शुरुआत इसकी करें तो हमने देखा कि एक पॉर्फिन लिगेंड है, पॉर्फिन लिगेंड में चार पॉर्फायरिन रिंग है और चार पॉर्फायरिन रिंग के अलावा जो रिंग है वो, सॉरी, पा-, चार पायरोल रिंग्स हैं वो किससे जुड़ी हुई थी, सी एच टू ग्रुप से जुड़ी हुई थी। और ये क्या है, conjugated double bond containing system है और नाइट्रोजन की, चार नाइट्रोजन की वजह से इट इज टेट्राडेंटेट लिगेंड और दो नाइट्रोजन टर्शियरी और दो नाइट्रोजन सेकेंडरी। तो जो सेकेंडरी नाइट्रोजन है वहां से प्रोटॉन रिमूव होगा, उसके बाद मेटल अटैच होगा, तो ये एक डाई एनायन लिगेंड है। पॉर्फिन लिगेंड में सारे सब्स्टिट्यूएंट क्या होंगे, हाइड्रोजन, और जब ये सारे सब्स्टिट्यूएंट किसी और सब्स्टिट्यूएंट से रिप्लेस होंगे तो फिर ये क्या कहलाएगा, पोरफायरिन लिगेंड। और ये जो पोरफायरिन लिगेंड है, जब पोरफायरिन लिगेंड में क्या होगा, मेटल अटैच हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, मेटलोपोरफायरिन। अब आपने देखा जो पोरफाइ-, पोरफायरिन लिगेंड है, अ, जो वो दो तरीके के मेन होते हैं, पोरफायरिन वन एंड पोरफायरिन थ्री। पोरफायरिन वन जो है वहां पर आप देखेंगे ऑर्डर होगा, क्रम, क्रम होगा सब्स्टिट्यूएंट का, सिमेट्रिकली अरेंज रहेंगे, जबकि पोरफायरिन थर्ड में वो सिमेट्रिकली अरेंज नहीं रहते और पोरफायरिन थर्ड जो है वो कॉमनली फाउंड पोरफायरिन है। और ये आप दे, ने देखा जो हीम में जो पोरफायरिन थी, आयरन पोरफायरिन, वो किस तरीके की थी, पोरफायरिन थर्ड, जहां पर आपने देखा कि चौथी रिंग में क्या हो गया, सब्स्टिट्यूएंट का क्रम क्या हो गया, चेंज हो गया। So this is all about metalloporphyrins. Thank you very much.